हेलो दोस्तों, the ultimate India में आपका स्वागत है। दोस्तों, the ultimate India के सीरीज the famous Indian में आज हम बात करेंगे एक ऐसे देशभक्त की जिन्होंने अपना दौलत, अपना ऐशो आराम, अपनी फैमिली और अपनी ज़िंदगी देश के नाम पे कुर्बान किया। आज हम बात करेंगे दोस्तों भारत की आज़ादी के नायक सुभाष चंद्र बोस के बारे में। तो दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। सुभाष चंद्र बोस की देशभक्ति बचपन से ही दिखने लगी थी। एक बार उनके स्कूल के एक टीचर ने इंडिया के खिलाफ एक बयान दिया था, तो सुभाष चंद्र बोस गुस्से में आके बिना कुछ देखे उस टीचर पर हमला कर दिया था। सुभाष चंद्र बोस पढ़ने लिखने में भी बहुत इंटेलिजेंट थे। सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम में उनका रैंक फोर आया था और उन्होंने ये अचीवमेंट अपने पिताजी के नाम पे किया था। उनका मानना था कि उनके पिताजी की वजह से ही वो इंटेलिजेंट और देशभक्त है। सुभाष चंद्र बोस दो बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट चुने गए, एक बार 1938 में और एक बार 1939 में। पर महात्मा गांधी ये नहीं चाहते थे कि सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने, इसलिए महात्मा गांधी ने उनका विरोध किया। महात्मा गांधी के विरोध करने की वजह से सुभाष चंद्र बोस को बहुत बुरा लगा और उन्होंने खुद ही इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट की कुर्सी त्याग दी। सुभाष चंद्र बोस का मानना था कि दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त होता है, इसलिए उन्होंने अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए जापान और जर्मनी से दोस्ती कर ली। सुभाष चंद्र बोस को पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स भी बोला जाता था। देशभक्ति का इतना उच्च सम्मान सुभाष चंद्र बोस को महात्मा गांधी ने दिया था। Subhash Chandra Bose Indian National Congress के प्रेसिडेंट बनने के बहुत पहले से ही पॉलिटिक्स में बहुत सक्रिय रहे थे। वो 1924 में कोलकाता के मेयर भी रहे थे। सुभाष चंद्र बोस लिखते भी बहुत अच्छा थे। सुभाष चंद्र बोस एक न्यूज़पेपर पब्लिशिंग कंपनी फॉरवर्ड के एडिटर इन चीफ थे और उनकी एक खुद की न्यूज़पेपर की कंपनी भी थी जिसका नाम था स्वराज। सुभाष चंद्र बोस को 1921 से 1941 तक 10 बार जेल में बंद किया गया था। 1941 में सुभाष चंद्र बोस ने जर्मनी की मदद से फ्री इंडिया रेडियो और फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना की थी। सुभाष चंद्र बोस की शादी एक ऑस्ट्रियन महिला से हुई थी जिनका नाम एमिली शेंकल था। उनकी अभी एक बेटी भी है जिसका नाम है अनीता बोस और वो जर्मनी की बहुत बड़ी इकोनॉमिस्ट है। 1942 में वर्ल्ड वॉर के समय एडोल्फ हिटलर किसी भी नेता से नहीं मिलते थे, पर वो सिर्फ सुभाष चंद्र बोस से मिले क्योंकि उनको लगता था कि इस बंदे में कुछ खास है। एडोल्फ हिटलर ने सुभाष चंद्र बोस को जर्मनी के सबमरीन में आने का न्योता दिया और उनको जर्मनी से मेडागास्कर तक सबमरीन में लेके गए। सुभाष चंद्र बोस ने भारत की आज़ादी के लिए कई सारे नारे दिए, पर कुछ नारे बहुत फेमस है जैसे कि जय हिंद और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। सुभाष चंद्र बोस ने अपनी एक आर्मी बनाई थी जिसका नाम था azad hind fauz।
इन्होंने ये आर्मी अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने के लिए बनाई थी। सुभाष चंद्र बोस को इज्जत से नेताजी बुलाया जाता है और वो indian national army के फाउंडर भी है। ये माना जाता है कि आज जो हम भारत की आर्मी को देख के अपना सीना चौड़ा कर लेते हैं, ये सुभाष चंद्र बोस की ही देन है। सुभाष चंद्र बोस की मौत कैसे हुई, ये एक बहुत बड़ा रहस्य है और अभी तक इसका प्रूफ नहीं मिल पाया है कि उनकी मौत हुई कैसे थी। ये माना जाता है कि उनकी मौत ताइवान में एक प्लेन क्रैश से हुई थी, पर कुछ लोग मानते हैं कि वो रशिया में जाके सेटल हो गए थे। किसी को ये अंदाज़ा नहीं है कि उनकी मौत एक्चुअली हुई कैसे थी। तो दोस्तों, ये थे Netaji Subhash Chandra bose के बारे में कुछ फैक्ट्स। अगर आपको भी कुछ फैक्ट्स पता हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट में लिखें और ऐसे और फैक्ट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें इस वीडियो को और कमेंट करें इस वीडियो पे। थैंक यू दोस्तों।